नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण वीडियो लेके आ गया हूं। अब आपका समय जो है खत्म होने जा रहा है दोस्तों, और आपकी जो है तैयारी में चार चांद लगाने हैं, तो जो हम आपको पढ़ा रहे हैं उनमें आप जो है पढ़ते रहिए। दोस्तों आपने वीडियो नहीं देखी है पिछली तो जरूर देखिएगा, वो प्लेलिस्ट बना रखी है, आप जाके चैनल को एक बार चेक कर लीजिएगा। और तीन चार वीडियो और आएगी आप लोगों के लिए जिसमें आपकी तैयारी पूरी हो जाएगी और फिर कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए अब शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक लोक चित्रकला का अंग नहीं है? तो लोक चित्रकला का अंग नहीं है तो वह नहीं है दोस्तों बनी ठनी। बनी ठनी जो है चित्रकला का अंग नहीं है, लेकिन बनी ठनी एक चित्र है, चित्रकला का अंग नहीं है। ये एक क्या है? चित्र है, जिसके चित्रकार कौन है? मोरध्वज निहाल चंद है, जो कि किशनगढ़ जो चित्रशैली है वहाँ के हैं ये दोस्तों। और किसने बनवाया था ये? सावन सिंह ने। किसने? राजा सावन सिंह ने। तो आप याद रखना। और इसे बनी ठनी को फेमस किसने किया था? तो ये किसने किया था जल्दी से बता दीजिए आप कमेंट करके, फटाफट से कमेंट करके आप बताएंगे कि ये किसके द्वारा फेमस की गई थी। कोई अंग्रेज थे उनके द्वारा फेमस किया गया था, आप याद रखना, बताना फटाफट कमेंट करके। सलेमाबाद में निम्बार्काचार्य पीठ की स्थापना किसने की? सलेमाबाद में निम्बार्काचार्य पीठ की स्थापना किसने की? तो सलेमाबाद में निम्बार्काचार्य पीठ की जो स्थापना की थी वह किसके द्वारा की गई थी? तो वह परशुराम जी के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? परशुराम जी के द्वारा। और सलेमाबाद अजमेर जो है निम्बार्क संप्रदाय का मुख्य केंद्र है, तो इसके संस्थापक कौन हो गए? परशुराम देव जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस स्थल से जाख बाबा प्रतिमा प्राप्त हुई है? तो जाख बाबा की जो प्रतिमा है वह कहाँ से प्राप्त हुई है? तो इसका राइट आंसर आप लोग बता सकते हैं, बताइए फटाफट से जल्दी से। इसका जवाब हो जाएगा नोहा भरतपुर से मिली थी। नोहा भरतपुर से उन्नीस सौ तिरसठ चौंसठ ईस्वी में श्री रतन चंद्र अग्रवाल यानी कि आर सी अग्रवाल के निर्देश में जो खुदाई हो रही थी तो उस समय यहाँ से जाख बाबा की प्रतिमा जो है मिली थी। तो आप याद रखना विषय का एक्स प्रतिमा, तो ये सारी चीज़ आप लोग याद रखेंगे तो इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट प्रश्न आप लोगों के लिए, अकबर द्वारा मान सिंह को निम्न में से कौन से मुगल प्रांतों का सूबेदार राज्यपाल नियुक्त किया गया था? तो आप बताइए कि जो है मान सिंह को कहाँ कहाँ का सूबेदार यानी कि राज्यपाल नियुक्त किया गया था, इसका जवाब आप लोग देंगे। तो सही जवाब हो जाएगा काबुल का किया गया, बिहार का किया गया, बंगाल का भी किया। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, गुजरात का नहीं किया था मित्रों। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न। वागड़ के परमार राजवंश की राजधानी कहाँ थी? वागड़ के परमार राजवंश की राजधानी कहाँ थी? वागड़ के परमार राजवंश की राजधानी थी, क्या हो जाएगा? अर्थुना। क्या हो जाएगा? वागड़ के परमार राजवंश की राजधानी कौन सी थी? अर्थुना आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोसुंडी अभिलेख भाषा में लिखे गए।
जो गोसुंडी का जो अभिलेख है कौन सी भाषा में लिखा गया? इसका सही जवाब हो जाएगा संस्कृत। गोसुंडी का जो अभिलेख है वह संस्कृत भाषा में लिखा गया, आप लोग याद रखना। इस अभिलेख को डी आर भंडारकर के द्वारा पढ़ा गया था। सबसे पहले दोस्तों गोसुंडी का जो अभिलेख है इसे दोस्तों डी आर भंडारकर ने पढ़ा था। इसकी जो भाषा है वह संस्कृत है और लिपि ब्राह्मी लिपि है, तो ये भी आप लोग याद रखना। गोसुंडी अभिलेख जो मिला था चित्तौड़गढ़ में मिला था, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। नेक्स्ट प्रश्न, और यहाँ पर भागवत संप्रदाय की सबसे पहले जानकारी मिलती है। नेक्स्ट प्रश्न, कालीबाई संबंधित है। दोस्तों ये प्रश्न बार बार में आता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, और कौन से गांव से संबंधित घटनाएं है ये भी पूछा जाता है। और इनके गुरु कौन थे? सागाबाई। कौन थे? सागाबाई थे इनके मतलब गुरु, ठीक है, कौन? सागाबाई। और उन, उनको बचाने के लिए दोस्तों इन्होंने क्या किया था, उसमें कूद गई थी, मतलब उनको रस्सी को काट दिया था। जैसे रस्सी को काटा तो जो है अंग्रेजों ने इनके ऊपर गोलियां दाग दी और ये क्या हो गई, शहीद हो गई थी। रास्ता पाल की घटना है, डूंगरपुर रास्ता पाल की। नेक्स्ट प्रश्न, उन्नीस सौ अड़तालीस में मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री किसे बनाया गया और उद्घाटन किसने किया था? तो उद्घाटन किया था दोस्तों एन वी गाडगिल ने। और इसकी कुल आय कितनी थी उस समय? एक सौ चौरासी लाख रुपए। और जो बताइए फटाफट से, प्रधानमंत्री, तो प्रधानमंत्री शोभालाल कुमावत को बनाया, शोभाराम कुमावत जी को बनाया गया था, याद रखना। ये कहाँ के थे? अलवर के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीमूचाणा कांड के समय अलवर का शासक कौन था? जो नीमूचाणा हत्याकांड हुआ था दोस्तों उस समय वहाँ के कौन थे बताइए शासक? तो वहाँ के शासक कौन थे दोस्तों? वहाँ के शासक थे महाराजा जय सिंह। कौन थे? महाराजा जय सिंह यहाँ के शासक थे। और ये घटना कब की हुई, कब हुई थी दोस्तों नीमूचाणा हत्याकांड? तो ये चौदह मई को। कब हुई? चौदह मई उन्नीस सौ पच्चीस को। चौदह मई उन्नीस सौ पच्चीस को हुई थी। और इसे डबल डायर की जो है कहा गया था दोस्तों महात्मा गांधी के द्वारा। यहाँ पर दोस्तों एक सौ छप्पन लोग क्या हो गए थे, शहीद हो गए थे, ये आप लोग याद रखिएगा। छज्जू नामक जो पुलिस अधिकारी है उसने फायरिंग की थी यहाँ पर किसानों के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की कौन सी देसी रियासत ने ब्रिटिश सरकार के साथ सबसे अंत में प्रत्यर्पण संधि की? बताइए, राजस्थान की कौन सी देसी रियासत ने ब्रिटिश सरकार के साथ सबसे अंत में प्रत्यर्पण संधि की? तो प्रत्यर्पण संधि की थी सबसे लास्ट में, बताइए। तो क्या हो जाएगा इसका सही जवाब? जैसलमेर हो जाएगा। क्या होगा? जैसलमेर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भवानी सहाय शर्मा राजस्थान के स्वतंत्रता सेनानी संबंधित थे। भवानी सहाय शर्मा राजस्थान के स्वतंत्रता सेनानी संबंधित थे, तो इसका जवाब हो जाएगा अलवर से। भवानी सहाय शर्मा राजस्थान के स्वतंत्रता सेनानी अलवर से संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यटन स्थल अचलगढ़ स्थित है। पर्यटन जो स्थल है अचलगढ़, तो ये अचलगढ़ कहाँ है? तो अचलगढ़ दोस्तों सिरोही में है। कहाँ है? सिरोही में। झीलों की नगरी कौन सी है? उदयपुर है। और पांडुपोल कहाँ है? अलवर में है। चंद्रमहल जयपुर में है, याद रखना।
नेक्स्ट प्रश्न, उस समुच्चय को चुनिए, समुच्चय दे रखा है यहाँ पर, चुनिए जिसमें सभी शहरों में सवाई जयसिंह सेकंड द्वारा निर्मित वेधशाला है। तो इन्होंने पांच वेधशालाएं बनाई थी और वो पांच वेधशालाएं कहाँ कहाँ पर बनाई गई थी वो समुच्चय आप लोगों को बताना है। क्या होगा? जयपुर, बनारस, उज्जैन, मथुरा और दिल्ली, ये समुच्चय हैं सही। इन सभी जगहों पे दोस्तों वेधशालाएं बनाई गई थी सवाई जयसिंह सेकंड के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में निम्नलिखित कौन सा त्योहार श्रावण श्रावण मास में नहीं आता? तो श्रावण मास में कौन सा नहीं आता तो बताइए। तो श्रावण मास में न तो छठ आती, ऊब छठ भी नहीं आती, साथ में बड़ी तीज यानी कि कजली तीज भी भाद्रपद मास में आती है, ना कि सावन में। तो बड़ी तीज हो और ऊब छठ, ये दोनों दोस्तों कब आती है? ये कब आती है मित्रों? तो ये आती है भादवा में। कब आती है? भादवा में आती है। जबकि आपसे छोटी तीज पूछते, यदि इसकी बड़ी तीज की जगह छोटी तीज लिखा होता तो वो सावन में आती है। छोटी तीज, सावन में कौन कौन से त्यौहार आते हैं मैं आपको बता देना चाहता हूँ। रक्षाबंधन, नाग पंचमी, निडरी नवमी, छोटी तीज, ये सावन माह में आती है, यानी कि सावन यानी कि सावन में आती है। ये जो मैंने त्यौहार आपको बताए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वंश भास्कर के रचयिता कौन है? वंश भास्कर के रचयिता कौन है? वीर सतसई हो या वंश भास्कर हो, इन सभी के जो रचयिता है वह सूर्यमल मिश्रण है दोस्तों, और ये बूंदी से संबंधित है। किससे? बूंदी से संबंधित है। इनकी एक और दोस्तों बलवंत विलास, ये भी इन्हीं के द्वारा लिखी गई रचयिता है, रचना है। बलवंत विलास, वीर सतसई और वंश भास्कर। और कुछ इंपॉर्टेंट और भी पुस्तकें हैं, उनका नाम आप याद रखना, उनका लेखक का क्वेश्चन आ सकता है आपकी एग्जाम में। कन्हैया लाल सेठिया के द्वारा लिखी गई है पातल और पीतल। राजविलास किसके द्वारा लिखी गई? कवि मान के द्वारा। राजतरंगिणी कल्हण के द्वारा। पृथ्वीराज विजय जयानक के द्वारा। प्रबंध कोश राजशेखर के द्वारा लिखी गई। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आप लोगों के लिए, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वृक्ष बीड़ी बनाने में काम आता है? निम्नलिखित में से कौन सा वृक्ष है जो दोस्तों बीड़ी बनाई जाती है जिससे और बीड़ी बनाने में काम आता है? तो वो तेंदू के जो पत्ते होते हैं वो वृक्ष जो है बीड़ी बनाने में काम आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेह, कल्लर एवं ऊसर किस मृदा के अन्य नाम है? रेह, कल्लर और ऊसर किस मृदा के अन्य क्या है नाम है? तो लवणीय जो मृदा होती है उसके अन्य नाम है रेह, कलहर, कल्लर, ऊसर। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न, राजस्थान में माउंट किसका स्थानीय नाम है? माउंट किसका स्थानीय नाम है बताइए। जो शीतकालीन में वर्षा होती है दोस्तों, शीतकाल के समय जो अभी यदि वर्षा हो जाए तो वह किसके कारण होती है? उस वर्षा को क्या बोलते हैं? माउंट बोलते हैं। और माउंट वर्षा किसके कारण होती है? भूमध्य सागरीय चक्रवात यानी कि पश्चिमी विक्षोभों के कारण ये वर्षा होती है। ये आप लोग याद रखिएगा, जिसे क्या कहते हैं? माउंट कहा जाता है।
अगला क्वेश्चन, राजस्थान में मुख्यमंत्री सड़क योजना किस वर्ष लागू की गई? राजस्थान में मुख्यमंत्री सड़क योजना किस वर्ष लागू की गई? इसका जवाब हो जाएगा 2005 में। मुख्यमंत्री सड़क योजना 2005 में लागू की गई थी, ये याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, जमवा रामगढ़ अभ्यारण्य राजस्थान के किस जिले में स्थित है? जमवा रामगढ़ अभ्यारण्य राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो जमवा रामगढ़ जो अभ्यारण्य है वह किस जिले में है? तो जमवा रामगढ़ दोस्तों किस जिले में? जयपुर में। जमवा रामगढ़ कहाँ कहाँ है? जयपुर में है जमवा रामगढ़, याद रखना। जमवा रामगढ़ जयपुर में हो गया। साथ ही में आपसे पूछे राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर और बाड़मेर में है। वन विहार कहाँ है? धौलपुर में। नाहरगढ़ अभ्यारण्य जयपुर में। शेरगढ़ अभ्यारण्य बारां में है दोस्तों। केसरबाग अभ्यारण्य धौलपुर में है। इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे याद रखना। जो भी मैं आपको बताता हूँ डिटेल, वो डिटेल भी आप कंठस्थ याद रखिएगा। राजस्थान के प्रथम जैविक उद्यान का क्या नाम है? राजस्थान का जो प्रथम जैविक उद्यान है, बायोलॉजिकल पार्क है, उसका क्या नाम है? नाहरगढ़। तो बायोलॉजिकल पार्क नाहरगढ़ जयपुर में जो है सात वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र में स्थापित किया गया है, ये आप लोग याद रख सकते हैं। ये राज्य का प्रथम जैविक उद्यान है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग में जो सुमेलित नहीं है, यानी कि गलत है, खनिज और खनन क्षेत्र दे रखा है, तो इसका जवाब क्या हो जाएगा? तांबा, खेतड़ी, झुंझुनू सही है, लोहाइस, मोरिजा, बानोला एकदम सही है। उसके अलावा यहाँ पर सीसा, जस्ता, जावर सही है, टंगस्टन गलत है। क्या है? टंगस्टन क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। टंगस्टन का जो सर्वाधिक उत्पादन वो भंडारण है वो डेगाना नागौर में है। कहाँ है? डेगाना नागौर में हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में बीसवीं पशु गणना 2017, बीसवीं पशु गणना 2017 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा संख्या में सर्वाधिक है? तो कौन सा सर्वाधिक संख्या में? तो बकरियां हैं। कौन सी है? बकरियां हैं। सर्वाधिक संख्या में कौन है? बकरियां हो जाएगी आप लोगों का सही जवाब। चलिए नेक्स्ट, आपसे पूछा जाए कि प्रति पशु घनत्व कितना है, राजस्थान में पशु घनत्व कितना है? तो पशु घनत्व है राजस्थान में एक सौ छियासठ, कितना? एक सौ छियासठ हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न, राजेंद्र सिंह निम्नलिखित में से किस संस्था के संस्थापक है? बताइए, राजेंद्र
सिंह निम्नलिखित में से किस संस्थान के संस्थापक है? तो किसके हैं संस्थापक? तरुण भारत संघ के। किसके? तरुण भारत संघ के दोस्तों संस्थापक है राजेंद्र सिंह। कौन? राजेंद्र सिंह। उसके अलावा आपको पूछा जा सकता है कि राजस्थान सेवा संघ की स्थापना और इसके संस्थापक कौन है? तो इसकी स्थापना 1919 में की थी राजस्थान सेवा संघ की। इसका संस्थापक है विजय सिंह पथिक। देश हितैषिणी सभा 1877 में जो है स्थापित की गई थी। संस्थापक कौन थे? महाराजा सज्जन।
महाराजा सज्जन सिंह इसके क्या थे? संस्थापक थे। विद्यार्थी यूथ लीग इसकी जो है स्थापना की थी उन्नीस सौ उनतीस में
टीकाराम पालीवाल के द्वारा।
महिला मंडल, महिला मंडल इस, इस संस्थान है, इसकी स्थापना की थी 1935 में। संस्थापक कौन है इसके? दयाशंकर श्रोत्रिय। कौन है? दयाशंकर श्रोत्रिय दोस्तों, महिला मंडल 1935 में स्थापना की थी, याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य का अक्षांशीय विस्तार। तो राजस्थान राज्य का जो अक्षांशीय विस्तार है वह है तेईस डिग्री तीन मिनट उत्तर से तेईस डिग्री
तीन मिनट से तीस डिग्री बारह मिनट उत्तर सही होगा। यदि दक्षिण आपको पीछे दिख जाए, आगे दिख जाए
तो वो सीधा गलत होगा, क्योंकि यदि अक्षांश पूछे तो पीछे उत्तर होना चाहिए और आपसे देशांतर पूछे तो पीछे क्या होना चाहिए? पूर्व होना चाहिए, याद रखना। भले से ये आंसर हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, तो ये दोनों आंसर सही है, ठीक है। गलती से टाइपिंग हो गया ना दोस्तों, यहाँ पर ये दोनों के दोनों सही है, स और द दोनों सही है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट, और आपसे अक्षांश, ये तो अक्षांश है, आपसे देशांतर पूछे तो देशांतर विस्तार है उनहत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्वी
अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी देशांतर, याद रखना, ये भी याद रख लेना, इंपॉर्टेंट है सारा का सारा। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी फसल राजस्थान के आर्द्र दक्षिणी मैदानी कृषि जलवायु खंड के लिए उपयुक्त नहीं है?
तो बताइए, दक्षिणी मैदानी कृषि जलवायु खंड के लिए उपयुक्त कौन सी जो है फसल नहीं है? तो इसका जवाब क्या होगा? इसका जवाब होगा जीरा। जीरा इसके लिए उपयुक्त नहीं है। गेहूं, दालें, चावल की फसल राजस्थान के आर्द्र दक्षिणी कृषि जलवायु के लिए उपयुक्त है, परंतु जीरा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मरुस्थलीकरण का कारण नहीं है? मरुस्थलीकरण का कारण कौन सा नहीं है बताइए। अतिवृष्टि, यदि अतिवृष्टि हो जाती है तो ये कोई मरुस्थलीय
कारण नहीं है, जबकि अतिचारण, निर्वनीकरण, नगरीयकरण ये सब क्या है? ये मरुस्थलीकरण के कारण है। निम्नलिखित में से कौन सी लिफ्ट नहर इंदिरा गांधी नहर पर बनाई गई पहली लिफ्ट नहर है? तो इंदिरा गांधी नहर पर बनाई गई पहली लिफ्ट नहर कौन सी है? तो गजनेर लिफ्ट नहर हो जाएगा या फिर कोई दूसरी होगा। तो बताओ फटाफट, जल्दी बताओ। तो कंवर सेन है मित्रों, कौन सी है? कंवर सेन है, याद रखना। सात लिफ्ट नहर है। अब उनके कुछ इंपॉर्टेंट है, मैं आप लोगों से बोलता हूँ, आप लोग तो पढ़ते नहीं हो, तो मैं आज ही खुद ही बता देता हूँ। तो जो गंदेली सहवा है, इसका अन्य नाम क्या है? चौधरी कुंभाराम। अब ये तो आप देख लेना कि कौन से जिले को लाभान्वित करती है, ये इतना सा फर्ज तो बनना नहीं आपका, तो इतना सा तो काम करो आप। बीकानेर लूणकरण लिफ्ट नहर का क्या नाम है? कंवर सेन। गजनेर का अन्य नाम है पन्नालाल बारूपाल। वागड़सर का अन्य नाम है वीर तेजाजी लिफ्ट नहर। कोलायत का जो अन्य नाम क्या है? डॉक्टर करणी सिंह। फलोदी का अन्य नाम क्या है? गुरु जम्बेश्वर। पोखरण का अन्य नाम है जय नारायण व्यास। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से युग्म जिले में से एक भी नदी प्रवाहित नहीं होती? तो एक भी जिले में नदी प्रवाहित नहीं होती। कल भी बताया था मैंने कि बीकानेर चूरू दो ऐसे जिले जहां एक भी नदी नहीं है। क्या है? एक भी नदी नहीं है।
अगला क्वेश्चन, भारत के कुल क्षेत्रफल का राजस्थान द्वारा आच्छादित प्रतिशत क्षेत्रफल कितना है? तो दस पॉइंट इकतालीस है। और आपसे पूछा जाए कि जैसलमेर का क्षेत्रफल राजस्थान के क्षेत्रफल का कितना है? तो ग्यारह पॉइंट बाईस प्रतिशत। जबकि आपसे पूछा जाए कि राजस्थान का सबसे छोटा जिला है धौलपुर, उससे कितना गुना है जैसलमेर? तो बारह पॉइंट छियासठ गुना है। तो ये जितने भी मैं आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ दोस्तों, ये सारे के सारे आप लोग याद रखें। साथ ही में ऐसा पूछा जा सकता है कि 10 प्रतिशत से एरिया जो घेरता है राजस्थान का वो कौन सा जिला है? वो जैसलमेर है। एक परसेंट से कम एरिया जो घेरता है वो कौन सा जिला है? तो वो धौलपुर है। तो दोनों क्वेश्चन कभी भी कोई सा भी क्वेश्चन टिपक सकता है, इसलिए जो जो क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताता हूँ, साथ ही में आप लोगों को ये आपको ये नक्शा है राजस्थान का, इसमें आपसे उत्तर से दक्षिण की लंबाई पूछे तो वह आठ सौ छब्बीस है। उसके अलावा उत्तर से पूर्व से पश्चिम की पूछे तो आठ सौ उनहत्तर है। दोनों का अंतर पूछे तो तियालीस किलोमीटर का है। तो ये चीज़ें जो भी आपसे पूछे वो याद रखना। और उत्तर में कौन सा आ, कौन मतलब एरिया पड़ता है, उत्तर में कौन सा जिला है,
दक्षिण में कौन सा है, पूर्व में कौन सा है, पश्चिम में कौन सा है, ये सारे आप याद करके रखना, क्योंकि क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। राजस्थान की सीमा कितने राज्यों से लगती है? तो पांच राज्य से लगती है। और ये कितनी सीमा लगती है, मतलब कितने किलोमीटर की लगती है? तो अड़तालीस सौ पचास किलोमीटर की लगती है। आपसे पूछा जाए कि पाकिस्तान के साथ कितने जिले सीमा बनाते हैं, तो राजस्थान के चार जिले, और पाकिस्तान के कितने? नौ जिले सीमा बनाते हैं। ठीक है, कौन कौन से प्रांत है? सिंध प्रांत और पाकिस्तान प्रांत के दो राज्य हैं, उनके जिले बनाते हैं। साथ ही में आपसे पूछा जा सकता है कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा की
कितनी है, तो एक हजार सत्तर किलोमीटर की लंबाई है। आपसे पूछा जा सकता है कि अंतर्राष्ट्रीय प्लस राष्ट्रीय
दोनों की कुल लंबाई कितनी है, तो उनसठ सौ बीस किलोमीटर है। आपसे जो भी क्वेश्चन पूछा जाए मित्रों, आप उसका आंसर दे पाए। आपसे मैच द फॉलोइंग का क्वेश्चन पूछ सकता पूछ सकते हैं, तो आपको जो भी क्वेश्चन पूछा जाए दोस्तों कंठस्थ याद होना चाहिए, आप घबराना नहीं है वहां पर। जो क्वेश्चन नहीं आए उसे छोड़ दीजिए। फर्स्ट राउंड में जो क्वेश्चन आ रहे हैं उनको कर लीजिएगा, फिर सेकंड राउंड लगाइए, इतने में याद आ जाएगा। मेमोरी में वापस जो है, जो डिलीट हो गया था डाटा कैश मेमोरी में, वो वापस आ जाएगा आपका कहीं ना कहीं से घूम फिर के। ठीक है, तो इसलिए आप क्या करो दोस्तों, जैसे भी पढ़ना चाहे
लीजिए। आपको मैंने अब तक दोस्तों
लगभग तैंतीस से चौंतीस वीडियो पढ़ा दी है, और सभी वीडियो ज्यादा से ज्यादा 25 मिनट या 26 मिनट की होगी, ज्यादा से ज्यादा बता रहा हूँ, या तो 20 मिनट की मिलेगी कोई वीडियो, कोई मिलेगी 15 मिनट की। एवरेज देखें तो 22 से 23 मिनट की वीडियो मिलेगी हर वीडियो। तो आप अभी सारी वीडियो को देख सकते हैं, आपके पास समय है तो समय है तो आप देख लीजिए, थोड़ा सा समय बच रहा है आपके पास, रात रात का तो समय है ना। और सुबह दो वीडियो और आ रही है आप लोगों के लिए, सुबह दो वीडियो आ रही है आपकी फर्स्ट शिफ्ट कंप्लीट नहीं होने से पहले पहले, मतलब फर्स्ट शिफ्ट शुरू होगी ना उससे पहले पहले मैं दो वीडियो चिपका दूंगा आपके लिए,
आप लोगों की तैयारी और बेहतर हो जाए। उसके साथ में एक और वीडियो बाद में चिपका दूंगा, किसके लिए?
जो सेकंड शिफ्ट वाले विद्यार्थी है, जो मेरे भाई और बहनें हैं ना सेकंड शिफ्ट वाले, उनके लिए भी मैं डाल दूंगा। इसका मतलब सारा संपूर्ण कार्यक्रम अपना यहाँ पूरा हो जाएगा। साथ ही मैं एक और बात बता दूं, कि जैसे फर्स्ट शिफ्ट कंप्लीट होती है 12 बजे, तो मैं जस्ट 12 बजे आपको एक पेपर डाल दूंगा कि फर्स्ट शिफ्ट में क्या-क्या क्वेश्चन आए और कहां से ज्यादा मैटर आ रहा है और आपको क्या पढ़ना चाहिए सेकंड शिफ्ट के लिए। तो ये सारा मैं आपको सेकंड शिफ्ट वालों के लिए भी डाल दूंगा, ठीक है। तो धन्यवाद मित्रों, मैं मिलता हूं नई वीडियो के साथ, तब तक बने रहिए। अभी आपके लिए सुबह जस्ट सुबह आपको छह बजे
जाएगी, आठ बजे वीडियो मिल जाएगी, तो दोनों वीडियो जरूर देख के जाना। छह बजे प्लस आठ बजे दोनों वीडियो जरूर देख के जाइए आप सभी विद्यार्थी। धन्यवाद।